सारे स्मार्टफोन में एक ही मेथड काम करता है, बस थोड़ा सा तरीका अलग होता है, इसलिए मैंने आपके लिए ये वीडियो बनाया है। करना सेम प्रोसेस आपका इस ओप्पो के साथ भी होगा और इस ये जो आपका मोटोरोला है इसके साथ भी होगा। हेलो दोस्तों, अब यहाँ पे आप देख रहे हो जैसा कि आज का थंबनेल है, यदि आपके पास दुनिया का कोई भी एंड्रॉयड स्मार्टफोन है जैसे कि Oppo, Realme, Motorola, OnePlus, Infinix, Nokia, Samsung, यानी कि रेडमी, पोको, जो भी स्मार्टफोन आज के टाइम में मार्केट में अवेलेबल है, उन सभी के स्मार्टफोन में यदि लॉक लग चुका है इस तरह से, तो आप उसे घर बैठे बिना कंप्यूटर बिना सॉफ्टवेयर के किस तरह से आप unlock करेंगे जानेंगे आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो में, जहां पे हम आपको बिना किसी सॉफ्टवेयर के इस स्मार्टफोन को unlock करना सिखाएंगे। तो चलिए आज के इस वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वीडियो को यहीं पे शुरू करते हैं। अब सबसे पहले तो आप यहां पे देख लीजिए, इन सभी स्मार्टफोन में आपका लॉक लग चुका है, किसी में Pattern लॉक लगा है, किसी में Password लॉक लगा है। यदि आपके पास किसी भी टाइप का लॉक लग गया है और आपके पास कोई भी स्मार्टफोन हो, चाहे मोटोरोला का हो, चाहे आपके पास रियलमी का हो, चाहे आपके पास ओप्पो का हो, ठीक है, आप यहाँ पे इस तरह के देख, देख सकते हैं मेरे पास और भी स्मार्टफोन आए हुए हैं जि, जिसमें Password लॉक लगा हुआ है। तो इसे आपको कैसे unlock करना, चलिए आज वो हम ये सिखाने वाले हैं। तो सबसे पहला काम आपको क्या करना, कोई भी स्मार्टफोन हो उसमें यदि आपको hard reset मारना है तभी आपका हैंडसेट unlock होगा। यदि आप चाहते हो कि बिना hard reset मारे अपने हैंडसेट के भूले हुए Password को आप याद कर लो, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। उसके लिए आपको अपने हैंडसेट को hard reset मारना पड़ेगा। तो सबसे पहले क्या करना है, किसी किसी में hard reset करने के लिए सबसे पहले तो आपको सबको यहाँ पे पावर ऑफ कर देना है, ठीक है। देख सकते हैं यहाँ पे मैं इस सेट को पावर ऑफ कर देता हूँ। पावर ऑफ करने के लिए सबको मालूम है अपने हैंडसेट का किस तरह से वो अपने हैंडसेट को पावर ऑफ कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने इसे पावर ऑफ यानी कि स्विच ऑफ कर दिया है, ठीक है। और इस तरह से सबसे पहला काम आपको वही करना है। सारे हैंडसेट में मैं आपको एक बार में जो मेथड बताऊंगा वो सभी में वर्क करेगा। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो मैंने इसे पावर ऑफ कर दिया। सारे स्मार्टफोन को आपको इस तरह से वन बाय वन मैंने पावर ऑफ कर दिया। अब क्या करूंगा, hard reset का इस्तेमाल करना है। क्या करना है, power button and volume down button इस ओप्पो के हैंडसेट के लिए आपका यूज होगा। इसे प्रेस करके रखिए, जैसे लोगो दिखे दो सेकंड के बाद छोड़ देना है आपको, ठीक है। उसके बाद ये जो रियलमी का हैंडसेट है इसमें भी आपको power button <coughs> and sorry volume up button, इन दोनों को आपको एक साथ यहाँ पे प्रेस करना है। एंड जैसे ही आपको लोगो दिखेगा यहाँ भी आप दो तीन सेकंड के बाद इसे छोड़ देंगे, ठीक है। एंड ये जो स्मार्टफोन है मोटोरोला, इसमें आपको power button and volume down button दोनों को एक साथ यहाँ पे प्रेस करके रखना है। एंड यहाँ पे आपका इस तरह का आ जाएगा। अब देख सकते हैं तीनों का इंटरफेस अलग अलग है, भले ही आपका इंटरफेस अलग हो लेकिन जो मेथड है वो सेम है। सबसे पहले आपको इन दोनों स्मार्टफोन में पहले इंग्लिश को सेलेक्ट करना है एंड उसके बाद आपको यहाँ पे format data पे चले जाना है, ठीक है। यहाँ पे आपको format data है, यहाँ भी आपको format data है। इन दोनों में देख रहे हैं एक कोड आपको वेरिफिकेशन कोड डालने को कहा जा रहा है। मैक्सिमम फोन में यहाँ पे वेरिफिकेशन कोड आएगा, आपको वो कोड जो भी आपके स्मार्टफोन में दिख रहा है उसे आपको डाल देना है। इस स्मार्टफोन का जो कोड है वो है 4551। ये ओप्पो का स्मार्टफोन का था, मैंने इसे format पे डाल दिया। अब ये हैंडसेट यहाँ पे format हो रहा है। इस हैंडसेट का जो कोड है वो है 3616, मैंने इसे भी डाला और इसे भी format कर दिया। यही एक वन एंड ओनली ऑप्शन है, ठीक है। अब यहाँ पे देख रहे हैं data फॉर्मेटेड लिखा गया, इसे हम ओके जैसे ही करेंगे ये हैंडसेट रीस्टार्ट होने लगेगा और इस हैंडसेट को भी हम यहाँ पे ओके करेंगे तो ये भी, ये दोनों स्मार्टफोन यहाँ पे रीस्टार्ट होने लगेगा। बात करते हैं इस, इस मोटोरोला की, तो यहाँ पे आपको ये जो वॉल्यूम बटन है इससे आपको नीचे जाना है एंड देख सकते हैं रिकवरी मोड आ चुका है। इसे आपको पावर बटन को दबा के इसे डन कर देना है, ठीक है। कुछ टाइम लेगा ये थोड़ा सा, उसके बाद आपका ये नेक्स्ट पेज पे जाएगा खुद ब खुद। अब यहाँ पे देख रहे हैं नो कमांड आपको लिखा हुआ है, तो यहाँ पे क्या करना है, volume up button, down button and power button आपको इस तरह से यहाँ पे प्रेस करना है, ठीक है। Volume up button, down button, power button, ठीक है। और हो उसके बाद volume up, down and power button को एक साथ यहाँ पे प्रेस करना है। प्रेस करके रखिए थोड़ा देर और उसके बाद आपका ये नए पेज पे चला जाएगा। अभी भी ये नहीं जा रहा है, शायद इसके बटन्स में कोई प्रॉब्लम है। उहुं, उहुं, उहुं। कोई बात नहीं, ये मोटोरोला का हैंडसेट में थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा है क्योंकि इसके बटन्स थोड़े से डैमेज हैं। <clears throat> इन्हें सबको आपको एक साथ यहाँ पे प्रेस करके रखना है एंड थोड़ी देर बाद ये यहाँ पे देखते हैं क्या होता है। अब ये हैंडसेट यहाँ पे ऑन हो रहा है, तो इस तरह से आप यहाँ पे देख रहे हो कैसे आपको यहाँ पे वर्क करना है, ठीक है। <coughs> थोड़ा सा आपको यहाँ पे टाइम लगेगा, तो आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना है। तब तक मैं वीडियो को थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ।
एंड तब तब तक दोस्तों देख सकते हैं इस मोटोरोला का हैंडसेट जो है वो यहाँ पे रीस्टार्ट हो चुका है। और यहाँ पे देख सकते हैं ये रियलमी का हैंडसेट में इस तरह का हेलो का इंटरफेस आ चुका है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, लैंग्वेज आपको सेलेक्ट करना है एंड उसके बाद आपको अपने कंट्री को यहाँ पे सेलेक्ट करना, जो भी आपका कंट्री होगा आप उसे सेलेक्ट करके कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे सबको टिक आउट कर देना है एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पे आपको अपने हैंडसेट में सिम कार्ड लगा लेना है, नहीं तो आप नहीं लगाएंगे तो नेक्स्ट पे आपको क्लिक कर लेना है। एंड यहाँ पे आपको वाईफाई का कनेक्टिविटी आएगा, आपको अपने हैंडसेट को वाईफाई के साथ कनेक्शन पहले कर देना होगा, तभी आप आगे जा पाओगे। तो मैं इसका Password यहाँ पे डाल देता हूँ एंड डन। एंड उसके बाद फिर अगेन डन, नेक्स्ट। एंड यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लेगा, उसके बाद आपका ये हैंडसेट जो है ये सारे स्मार्टफोन में एक ही मेथड काम करता है, बस थोड़ा सा तरीका अलग होता है, इसलिए मैंने आपके लिए ये वीडियो बनाया है। तो थोड़ा सा ध्यान से देखिए। यहाँ पे फिर से ट्राई अगेन पे हम क्लिक करेंगे एंड उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं सिंपली आपको यहाँ पे पहले बैक आना होगा एंड डोंट कॉपी पे क्लिक करना होगा। फिर यहाँ पे आपको स्किप करना है, skip and more more accept, skip and almost आपका जो है वो एंड्रॉयड स्मार्टफोन यहाँ पे unlock होने वाला है। पेशेंस रखिएगा तो ही आप सीख पाइएगा। स्किप एंड कोई सा भी गेस्चर आप सिलेक्ट कर लें एंड नेक्स्ट।
डन। एंड ऑलमोस्ट आपका जो है वो यहाँ पे कंप्लीट हो, होने वाला है। थोड़ा सा पेशेंस रखिए एंड यहाँ पे गेट स्टार्टेड पे आपको क्लिक करना है। सेम प्रोसेस आपका इस ओप्पो के साथ भी होगा और इस ये जो आपका मोटोरोला है इसके साथ भी होगा। यानी कि आप सेम मेथड को इन सभी के साथ, जो भी आपके पास कंपनी है उन सब के साथ आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, जैसा कि देख रहे हो। और यही मेथड मैं आगे वाले वीडियो में भी यहाँ पे आपको डाल के दिखाऊंगा। तो यदि आपका स्मार्टफोन unlock हो गया तो वेरी गुड, यदि नहीं हुआ है तो बिना देर के हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए आप हमें कमेंट करें अपने मॉडल नेम के साथ, अपने कंपनी के नाम के साथ, ताकि हम आपको आने वाले जो टाइम है, जो आने वाले आ, हमारी वीडियो होगी वो आपके कमेंट के ऊपर होगी। तो जल्दी से जाओ कमेंट सेक्शन में हमें कमेंट करो। और यदि आप चाहते हो कि हमारी जो टीम है वो आपको व्हाट्सएप पे वीडियो कॉल करके आपके हैंडसेट को unlock करे, उस केस में आप हमारे चैनल को ज्वाइन भी कर सकते हो। जैसे ही आप हमें ज्वाइन करोगे आपको अगले पांच मिनट के अंदर एक व्हाट्सएप पे वीडियो कॉल चला जाएगा और उस व्हाट्सएप के वीडियो कॉल के हेल्प से हमारी टीम आपके हैंडसेट को गारंटी के साथ अगले पांच मिनट के अंदर आपके सामने लाइव वीडियो कॉल पे unlock करके आपको दे देगी। तो जल्दी से जाओ चैनल को ज्वाइन कर लो।